इस गर्मियों में अकर बर्ट को ग्रीन पूर्ट वेजिटेबल पूर्ट मिलता है तो फिर और बर्ट को क्या चाहिए बर्ट की हेल्थ के लिए काफी फाहिदेमन है लेकिन आपको दुबारा बता देता हूँ कि क्वांटिटी इसकी काफी कम होनी चाहिए दोस्तों नमस्कार में मोहित पारिक और आप देख रहे हैं बर्ट वित मोहित यूट्यूब जेनल तो केसे हैं आप सभी आज में अपने सभी बर्ट के लिए लेकर आया हूँ ग्रीन वेजिटेबल मिक्स जिसमें कई तरह की सभजियां कई तरह के पत्ते मिक्स है जो कि आज हमारे बर्ट काफी सोक से काएंगे गर्मियों में सबसे बहत्री डाइट है हमारे बर्ट की इसमें कई तरह की सभजियां हमने कटिंग की है आप स्कीन पर वीडियो देख सकत और इसमें काफी तरह के पत्ते हैं और ये फिंच बर्ड के लिए वेजिटेवल मिक्स है जिसको हमने थोड़ा सा ग्रेंट किया है और जो सब्जियों के अंदर का जो मुदायम भाग होता है बीज वाला बाग उसको हमने भारी किया है तो ये बर्ड के लिए काफी छंडा रह यहां पर काफी सारे पक्ते भी हैं तो चलिए सबसे पहले हमारे संद कन्यूर बर्ड काफी जदा इंतजार करते हैं कोई भी नया खाना जब बर्ड शेटप में आता है तो दोस्तो आप देख सकते हैं हमारे पाइनेपल कन्यूर और संद कन्यूर काफी टाइम के बाद आज फिर से अपने बर्ड सेटप में बाहर आए क्योंकि अब तक क्या है कि ब्रेडिंग कल रही थी अब जाकर के दिरे ब्रेडिंग के बर्ड को अटा रहा है तो फिर से इनको एक अच्छी प्लाइंग देने की शुरुवात करेंगे तो दोस्तों ये ग्रीन फूर्ट सबसे पहले हम देते हैं अपने एक्ष्ट्रेलियन बदीज को क्योंकि ये काफी ज़्यादा इंतजार कर रहे है और इसके बाद नमबर लगाएंगे दिले दिले सभी बर्ड का ये आप देखें ये पाइनेपल कन्यूर आ चुका है और इसके पिछे पिछे ये सभी आने के लिए तेयार है आज आज़ो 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 दोस्तों ये आप देखी ये बजीज बाहर निकल गई है ये उंदर जाने का नाम नहीं दे रही है आजाओ आजाओ आव आव आव आजाओ Chinese अन्दर जाओ अंदर जाओ खक्राओ तो दोस्तों फाइनली बजरी तोते काफी जदा इंतजार कर रहे थे तो अपमें बदीज पे रटके सेटप में आ चुका हूँ और हमारे इस्क्रेलियन बदीज जयाओ ग्रीन फूट को खाने के लिए नजदीक आ रहे हैं आप देखें तो दोस्तों काफी बहतरीन और मनोरम द्रेशी आप देखें इस गर्मियों में अगर बर्ड को ग्रीन फूट बेजिटेबल फूट मिल जाए तो फिर और बर्ड को क्या चाहिए बर्ड की हेल्थ के लिए काफी फाइदे मन है लेकिन मैं आपको दुबारा बता देता हूँ कि क्वांटिटी इसकी काफी कम होनी चाहिए दोस्तों ये बरतन इसना बड़ा नहीं है कि बजीश पेरेट एक साथ में इस बरतन के उपर उतर कर इसे खा सकें बरतन काफी थोटा है दोस्तों ये बरतन इतना बड़ा है कि पूरे सेटप के बजीश दोते अगर चाहिए तो इसके उपर उतर कर इसे खा सकते हैं दोस्तों आप देखें दीरे दीरे बजीश पेरेट आने लगें और इस तरफ आप हमारे कनूर बर्ट को देखें ये इंतजार कर रहे है खाने का और एक बजीश पेरेट बाहर है सेटप से कोलोनी से बाहर निकल गए थे गेट के द्वारा कर दोस्तों आप हमारे है झाल झाल चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि आज मैंने अपने बर्ड के इस ग्रीन फूड में कौन-कौन से वेजिटेबल और पत्ते मिक्स किये हैं सबसे पहले पत्तों में तो है पालक जो की बर्ड का काफी ज़ादा पसंदीधा होता है और काफी ज़ादा फाइदे मंद है दूसरे नमर पे है पुदीना ये भी बर्ड के लिए काफी ज़्यादा फाइदे मंद है जैसा कि मैंने आप से भी को बताया कि बर्ड के पाचन के लिए दिजर्शन सिट्रम के लिए काफी फाइदे मंद है इसी के साथ ये दनिया और सबज्यों में है दोस्तो ककडी, खीरा, लोकी इसी के साथ ये टिंडा जिसको एपल गार्ड भी कहते हैं इसके अंदर सिम्भा मिर्च बर्ड के blood को साफ करती है तो सिम्भा मिर्च बर्ड के लिए काफ़े फाइदे मत है इसे के साथ यह तोरी इसको तोरही भी कहते है रीजगाड भी कहते है तो यह सब चीजों को मैंने बिल्कुल बारी कर लिया है आप देखें कि cutting हो रहे हैं सभी और cutting होने के बाद में जैसे finch bird है तो finch bird इने सिधा नहीं खा पाएगी तो finch bird के लिए इसे हम grain कर देंगे और दूसरे जो bird है वो इसे आसानी से खा लेंगे जिसे हमारे बजी स्पेरट है love birds है, cocktail bird है finch bird के लिए थोड़ा सा grain कर देंगे जादा नहीं करना, जादा करने पर काफी बारिक हो जाएगा, पानी बन जाएगा तो दोस्तों आज के इस वीडियों बस इतना ही, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो, नए टोपिक के साथ अगर आहप सभी को वगोरा बनेगे वीडियो पसंद आते है, हमारा bird setting पसंद आता है तो अमारे channel को subscribe करके mail के icon को click करें और हमारे हर एक नहीं वीडियो को like किया कुमेट किया करें है कि हम्हें अगला वीडियो कि टोपिक पर बनाना चाही है